ghatna Chakra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। संसद दूसरे दिन भी ठप रहा। बाहर से जो आवाजें आ रही है संसद पे, वो कह रहे हैं कहीं बीजेपी और कांग्रेस के बीच में कोई मैच फिक्स तो नहीं है, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी के बीच में जो बयानबाजी हो रही है, जो बातें चल रही है, उसको लेकर सियासत स्वाभाविक रूप से गर्म हो रहा है। लेकिन सबसे पहले आपको हम दिखाते हैं हम आज किस विषय पर चर्चा करेंगे, हमारा एजेंडा क्या है।
2G spectrum की जांच पर सियासी तकरार, जेपीसी से बीजेपी के पाँच सदस्यों ने किया वॉकआउट, कांग्रेस नेताओं पर लगाया असंसदीय भाषा इस्तेमाल करने का इल्जाम। संसद में कोयले पर जारी है कोहराम, पीएम के इस्तीफे पर अड़ी बीजेपी, जेडीयू ने कहा कि बहस से निकल सकता है हल।
और एनडीए में एक बार फिर बीजेपी और जेडीयू के बीच जो राय है वो कहीं ना कहीं साफ अलग-अलग राय। बीजेपी संसद चलने नहीं दे रही है, जेडीयू कहती है कि इस पर बहस करवाया जाना चाहिए, बहस हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। प्रधानमंत्री के बचाव में ममता बनर्जी भी उतर आई है, हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और वरिष्ठ पत्रकार हैं भूपेंद्र धर्मानी जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। भूपेंद्र जी, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे पुष्पेंद्र, संसद पहले सरकार पैरालाइज्ड रहा, लगातार है, सालों से लग रहा है, और अब इस वक्त संसद कई, ये पहली बार नहीं है, फर्स्ट सेशन नहीं है जहां पे संसद की कार्रवाई इस तरह से बाधित रही है, लगातार बाधित रहती है। हर सेशन में इस तरह के कोई ना कोई मुद्दे होते हैं, कोई कोई मसले होते हैं, कोई ना कोई ऐसा विषय आता है जिसके ऊपर संसद की पूरी कार्रवाई उसको भेंट चढ़ जाती है।
दिलीप देखिए, दो बात बड़ी साफ है कि आप कितना भी किसी से विरोध करें और कितने भी आपके आरोप सत्य हों और विरोध के बावजूद भी मैं समझता हूं कि तमाम सारी राजनीति के बाद भी कोई पार्टी, कोई दल, कोई दानिश्वर, कोई डिबेटर इस बात से इनकार नहीं करेगा कि भारतीय जनता पार्टी को इस पूरे मुद्दे पर पहले बहस पे हिस्सा लेना चाहिए, बहस में सरकार को और एक्सपोज करना चाहिए। आपके पास तर्क हैं, आपके पास सबूत हैं, आपके पास चीज़ें हैं। इस तरीके से कोई भी पार्टी बीजेपी के साथ नहीं खड़ी होगी और बीजेपी अलग थलग हो जाएगी। ठीक है, ये भी हम मान, मान, मानते हैं भारतीय जनता पार्टी की कि पिछली कई बार इस तरीके से
पार्लियामेंट को स्टॉल किया गया, सरकार ने अपनी बात कही कि कार्रवाई होगी, कि पीएससी के पास जाएगी, फिर सीबीआई जांच कर रही है। ये तमाम सब बात मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के सर्क हो सकते हैं और वो इस चीज़ से ये इंप्रेशन देना चाहती है, क्या कहते हैं कि ये एक बड़ा फ्रस्ट्रेशन हो चुका है, बार बार सरकार एक ही बात कहती है, चाहे वो टू जी स्पेक्ट्रम का मामला हो, चाहे सीडब्ल्यूसी का मामला हो या दूसरे मामले हो। लेकिन मैं समझता हूं कि अगर बीजेपी इस पर ज़्यादा विरोध करेगी और बायकॉट जारी रखेगी, बीजेपी अब अलग थलग पड़ेगी, एनडीए में अलग थलग पड़ेगी, जिससे भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक नुकसान होगा और जो दूसरे लोग हैं, सत्ता पक्ष हैं और तमाम सारे लोग हैं, वो ये साबित करने में एक बार को कामयाब हो जाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी डिबेट से भाग रही है।
भूपेंद्र धर्मानी जी,
मैं मेरे को लगता है कि पुष्पेंद्र जी ने इस पहलू पर बहुत ठीक ढंग से इसको देखा है और किसी भी मुद्दे पर संसद को कब तक आप बंद रखेंगे, कहां पर चर्चा होगी?
लेकिन मेरा एक सवाल है इसमें,
कोई भी जो आप कहना चाह रहे हैं, मैं कुछ और इसमें जोड़ना चाह रहा हूं कि मुझे लगता है जो आपने अभी एनडीए की भी बात कही, एनडीए के मामले में अब जैसे जैसे 2014 नज़दीक आता जा रहा है, एनडीए में कहीं ना कहीं जेडीयू बीजेपी को नीचा दिखाने के लिए स्कोर करने की मंशा से मुद्दे ढूंढ रहा है। अब इसी मुद्दे पर अगर आप देखें तो मुझे लगता है कि एनडीए में चर्चा के बाद ही बीजेपी ने इतना बड़ा स्टैंड लिया होगा और प्रधानमंत्री का इस्तीफा मांगा होना चाहिए। और अगर एनडीए में बिना चर्चा के बीजेपी ने इस प्रकार का कदम उठाया है तो ये भी एक जो गठबंधन की राजनीति है उसका एक अलग सा रूप देखने को मिलता है। जो हम यूपीए पे या कांग्रेस पे इल्जाम लगाते हैं कि गठबंधन के साथियों को साथ लेकर नहीं चलती हैं, तो वही बात एनडीए के ऊपर भी बीजेपी क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी है तो उनको अपने गठबंधन के साथियों को विचार विमर्श करके इतने अहम मुद्दे पर कम से कम प्रधानमंत्री का इस्तीफा जब आप किसी मुद्दे पर मांगने जा रहे हैं तो एनडीए के साथियों को साथ लेकर चलना चाहिए।
नहीं, लेकिन एक एक जो बड़ा सवाल है इससे, जो क्या वाकई सरकार संसद को चलाने में दिलचस्पी रखती है? जिस तरह से राजीव शुक्ला संसदीय राज्य कार्य मंत्री हैं, जिस तरह से उन्होंने चेयर को जाके जो सलाह दी, कथित रूप से जो उनको वो मानते हैं सलाह दी, हालांकि ये संसद का कहीं ना कहीं सांसद जो उसकी जो अपनी गरिमा है उसको अंडरमाइन करने की राजीव शुक्ला ने सीधा सीधा प्रयास किया। उन्होंने कहा जाके कि इसको यहाँ पे शोरगुल होगा, इसको बंद कर दीजिए।
ये जो आप बात कह रहे हैं,
तो ये एक बहुत बड़ा सवाल ये नहीं है कि बीजेपी रोक रही है इसको, क्या बीजेपी हंगामा कर रही है, बीजेपी पास एक मुद्दा है, क्या सरकार की कोई जिम्मेदारी है कि वो संसद चलाए?
क्या ये यहाँ पे जो बड़ा जो सवाल जहाँ पे मैं <clears throat> सोचता था कि
नहीं, बात आपकी सही है कि इसमें सिर्फ ये कह देना कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो सिर्फ वॉकआउट कर रही है और सरकार आज बहुत बार बार उनके तमाम, चाहे अंबिका सोनी हो, गिरजा व्यास हो या दूसरे लोग हों, बार बार सब कह रहे हैं कि साहब जो हम डिबेट के लिए तैयार हैं। मैं कह रहा हूं कि जिस तरीके से राजीव शुक्ला जी ने जाकर के कहा चेयर को और वो इत्तेफाक से जो उनका माइक ऑन था और पूरे राष्ट्र ने सुना, ये ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ों को टेक it for granted लेना और जो छुपे हुए अंडर कारपेट चल रही थी, अब इतनी ज्यादा उसमें तेजी आ गई कि उन्होंने सार्वजनिक तौर पे कहा और उन्होंने ये भी देखा कि कहते हैं, मैं कहता हूं अगर माइक बंद होता, मैं वही वही मैं कह रहा हूं कि जो सत्तारूढ़ पक्ष की मंशा है वो चेयर को भी मतलब ये मान के चल रही है कि हमारे हिसाब से चलेगी।
मैंने इसके मंशा को समझिए जरा, जी,
आप सबने देखा होगा,
यानी संसद और सरकार दोनों एक पार्टी चलाएगी या एक गठबंधन, संसद भी उसी तरह से
मैं वो नहीं, मैं उसमें एक और बात जोड़ रहा हूं कि
नहीं
चलेगी।
आपको याद होगा एक
पुष्पेंद्र जी, अगर आप इसको दूसरे ढंग से देखें,
जी
नहीं नहीं, मैं एक बात और कह दूं कि आपको याद होगा लोकपाल की डिबेट के सिलसिले में जब राहुल गांधी ने बोलना शुरू किया तो उसमें टाइम उनको 3 मिनट का लॉट था और जिस तरीके से वो 12 मिनट तक उन्होंने राष्ट्र के नाम संदेश दिया और उसके बाद सुषमा स्वराज ने जब ये बात कही तो थोड़ी सी तकरार हुई। एक दूसरा, आप देखें कि लोकपाल के सिलसिले में जब राज्यसभा में बहस हुई तो जिस हठधर्मी के साथ, जिस अब कहना चाहिए कि तमाम सरकार संसदीय पर, परंपराओं को ताक पे रख के जिस तरीके से जो हामिद अंसारी साहब ने रात के 12 बजे एड्रेप हो गई, उससे ऐसा लगता है कि ये जो तमाम सारी पोस्टें हैं, हम इनको कुछ कह तो सकते हैं कि सरकार होती है बड़ी निष्पक्ष होती है और ये, ये संविधान का पालन करती है, लेकिन जो आम जनता में इनका वो जा रहा है उससे ऐसा लगता है कि कहते हैं ये कहने भर के लिए है, लेकिन ये सरकार को कहीं ना कहीं फायदा पहुंचा दी।
कहीं ना कहीं संवैधानिक ढांचे को सीधा सीधा आप ये देखिए, संसद जो है जी,
मैं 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 ये मैं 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 दिलीप जी यही बात कहने जा रहा था कि जो संसद में चर्चा की बात जब आती है, प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के और नेता भी कह रहे हैं कि हम इस मुद्दे पर चर्चा को तैयार हैं, और दूसरी तरफ उनका जो एक मंत्री है उसकी कार्रवाई स्पष्ट शोक दिखा रही है। सबने, पूरे राष्ट्र ने देखा कि किस प्रकार वो
और उसको उन्होंने बड़े बड़ा इसमें कोई, और राजीव शुक्ला ने जिस तरह से इसको लिया कि यह तो बड़ी साधारण सी बात है, इसमें कोई इसमें गंभीर कोई गंभीर बात है ही नहीं।
निर्देशित नहीं नहीं मैं इस, इसमें और इसमें और मैं मैं इसमें और इसमें इसमें एक और
ऐसा लगता है कि संसद कांग्रेस पार्टी की है और वो देश की संसद नहीं है, कांग्रेस पार्टी की सरकार भी चले और संसद भी कांग्रेस पार्टी ही चलाए। तो फिर ये जो बाकी सदस्य हैं, जो इससे बड़ा गंभीर मसला है, उस गंभीरता को कहीं उन्होंने बिल्कुल पीछे छोड़ दिया।
मैं इस मैं इसमें यही जोड़ रहा हूं, मैं जो आप बात कह रहे हैं कि ऐसी स्थिति में विपक्ष कैसे माने कि यहां पर जो चर्चा है वो निष्पक्ष रूप से हो सकेगी, नंबर एक। नंबर दो, जब आप सभापति को निर्देशित कर सकते हैं और सभापति आपके निर्देश के अनुसार काम करेगा तो वहां पर चर्चा गरिमापूर्ण होगी, निष्पक्ष होगी, इस पर भी तो प्रश्न चिन्ह लगता है।
मैं यही जो सबसे बड़ी बात है, जो संसद नहीं चल रहा है, नहीं चल पा रहा है, उसमें एक, एक सवाल ये हो सकता है कि बीजेपी एक प्रधानमंत्री के इस्तीफे को मांग के लेके हंगामा कर रही है। ये तो एक एक, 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 एक पक्ष है और एक बहुत छोटा सा पक्ष है।
एक, एक, एक पक्ष है।
आप इसके एक बड़े पिक्चर को देखिए कि एक सरकार है, जो कई सालों से, तीन सालों से जिनके कई सारे घोटाले उजागर हुए हैं, कई सारे उस पर हंगामा हुए हैं और बीजेपी लगातार विपक्ष हंगामा उस पर कर रही है। लेकिन जब संसद चलने की या चलाने की बात हो तो ये क्या विपक्ष की ज़िम्मेदारी है? नंबर एक, क्या ये सरकार की ज़िम्मेदारी नहीं है? नंबर दो, क्या सरकार इस तरह से जो एक निष्पक्ष चेयर के रूप में माना जाता है कि निष्पक्षता से वो संसद को चलाएँगे, चाहे वो सरकार के संसद हो, चाहे सरकारी पार्टी को हो या विपक्ष में बैठे हुए संसद हो, उसमें एक बड़ा जो बड़ा सवाल उभर के आ रहा है उसमें यह आ रहा है कि क्या वाकई
दिलीप देखो, एक चीज इसमें साफ है कि लोकतंत्र के अंदर अगर संसद के अंदर अगर विपक्षी पार्टी अपना ये अधिकार खो दे कि सरकार के चलाने की ज़िम्मेदारी हमारी है, सरकार के साथ देने की हमारी ज़िम्मेदारी है, तो फिर विपक्ष इस बात का है। विपक्ष का ये लीगल राइट है कि वो किसी मुद्दे पे जो बड़ा व्यापक मुद्दा हो, और ये जो मुद्दा है कोई बहुत छोटा मोटा मुद्दा नहीं है, पूरे राष्ट्र से जुड़ा मुद्दा है, उस मुद्दे पे सर जो जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग है उसे स्टॉल करने का उन्हें अधिकार है, लीगल अधिकार है, अपनी बात कह करके पूरे देश को बताने का अधिकार है। वो ये भी बताएँ कि कहते हैं कि साहब दोस्त इतने सन से इतने सन तक प्रधान, मैं ये कह रहा हूं, लेकिन आप इस बात को देखें कि हम पिछले नौ साल का अगर अगर वो करें तो आप जिस तरीके से संसद को चलाने की ज़िम्मेदारी सरकार की ज्यादा है, सरकार का जो है जिसको कहना चाहिए कि सरकार को जहाँ ज्यादा झुकना चाहिए, क्योंकि सरकार ही मतलब जो है सर, उसको सदन को चलाना।
देश की और चलाने के बदला वो ठप कराने के
हाँ, अब जिस तरीके से राजीव शुक्ला का जो एपिसोड हुआ है, ये आप ऐसे के लिए कि मतलब अंदर से cat is out of the bag वाली बात है कि आपने ताक पे रख दिया है, पूरी दुनिया देख रही है, सब जगह तस्वीर छपी हुई है, सब लोगों ने सुना।
मान, संसद के मान, संसद की मर्यादा, संसद के सम्मान, तमाम चीजों को ताक पे रख के एक भारत सरकार के
जित वो वो वो
ये ये प्रिविलेज की बातें करते हैं ना, यही तो प्रिविलेज।
एक मंत्री
अब ये क्या प्रिविलेज है?
वो मैंने कि आप एक तरफ तो मतलब इस तरह से बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सरकार हर हर जो है संस्था का सम्मान करती है, जिस तरीके की भाषा पिछले दिनों कैग के बारे में कही गई, जिस तरीके की भाषा और दूसरे संसदीय उसके बारे में, इलेक्शन कमीशन के बारे में जिस तरीके की बातें कानून मंत्रालय ने की यूपी चुनाव के दरमियान, आप देखिए बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से इस समय सरकारी जो पक्ष है वो किस तरीके से सरकारी जो जो जो, जो
आप
जो संवैधानिक जो
कॉन्स्टिट्यूशनल जो वो है
संस्थाएँ
संस्थाएँ हैं,
संस्थाएँ हैं उनको किस तरह से डैमेज कर रही है।
समझाएँ।
अब आप सोचें कि इस देश में जो लोग भी लोकसभा राज्यसभा की प्रोसीडिंग देखते हैं उनके मन में यह जरूर होता है कि क्या मीरा कुमार जी जो पिछले 50 साल से कांग्रेस में थी आज स्पीकर बनी, क्या हामिद अंसारी साहब जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे कल तक और उपराष्ट्रपति बने और बाय डिफेक्टो ऑफ that उसके एक्स ऑफिशियो होते हैं राज्यसभा के, क्या ये निष्पक्ष है? लेकिन जिस तरीके से कल कोरियन साहब ने इस बात को कहा कि नहीं वो मैं तो बर्खास्त करने वाला ही था, अगर राजीव शुक्ला ने ये ये राय दी भी थी तो भी मैं समझता हूं पीजी कुरियन साहब को उस वक्त नहीं करनी चाहिए थी बात, ये कोई बिलीव नहीं करेगा।
तो दो मिनट के अंदर में इसका मतलब बहुत सीधा सीधा है कि आप कहीं ना कहीं उस प्रभाव में हैं।
इस।
हम दिखाते हैं आपको अपनी ये रिपोर्ट।
संसद में जो नजारा मंगलवार को देखने को मिला, वैसा ही नजारा बुधवार को भी देखा गया। बीजेपी सांसद प्रधानमंत्री के इस्तीफे की मांग पर अड़े रहे और हंगामा शुरू कर दिया। लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में बमुश्किल दो से तीन मिनट के लिए ही बैठक हो पाई। हंगामे के चलते दोनों सदनों की कार्रवाई गुरुवार तक के लिए स्थगित करनी पड़ी। बीजेपी ने सरकार पर आरोप लगाया कि बहस से कोई नतीजा नहीं निकलने वाला है। हम 2G से लेकर सीडब्ल्यूजी तक के मामले में सरकार का रवैया देख चुके हैं।
The Congress appeal for debate is all sham because earlier debates in CWG, in 2G, the country has witnessed that debate is no sanctity for the Congress.
वहीं जिस दिन से कैग की रिपोर्ट सदन में टेबल की गई है, उसके बाद से ही कांग्रेस और सरकार का एक ही रटा रटाया जवाब चल रहा है कि प्रधानमंत्री इस्तीफा नहीं देंगे और सरकार सदन में बहस करने को तैयार है हर मुद्दे पर। साथ ही एक बार फिर बीजेपी को सदन की कार्रवाई न चलने देने के लिए जिम्मेदार ठहराया।
हम चर्चा के लिए तैयार हैं। सुशील कुमार शिंदे जी ने, जो हमारे लीडर ऑफ the house हैं, पहले दिन ही ये साफ तौर पर कह दिया कि मैं अभी चर्चा के लिए तैयार हूं, आइए चर्चा करते हैं। प्रधानमंत्री जी के पास जब तक सदन का बहुमत है, उनको उनसे इस्तीफा मांगने का किसी को अधिकार नहीं।
कांग्रेस के लिए राहत की बात इतनी जरूर बुधवार को नजर आई कि कल तक एकजुट विपक्ष अब बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले वाम दलों ने संकेत दिए कि संसद की कार्रवाई चलनी चाहिए और इस मसले पर बहस की जानी चाहिए और उसके बाद बीजेपी की अहम सहयोगी भी कुछ ऐसे ही संकेत दे रही है। जेडीयू का कहना है कि सदन की कार्रवाई ठप करने से नतीजा नहीं निकलना है, कैग की रिपोर्ट पर चर्चा होनी चाहिए।
कोलगेट का मामला को साथ हम सहमत हूँ, हम उसको ऊपर बातचीत चाहते हैं, दोषी को खिलाफ कार्रवाई चाहते हैं, लेकिन इसको साथ ये भी चाहते हैं पार्लियामेंट चले और जनता को मुसीबत को जो हाल उसको बारे में पार्लियामेंट में बातचीत हो।
मेरे पार्टी का ऐसा मन है कि चर्चा होनी चाहिए।
कोल ब्लॉक आवंटन के मसले पर कैग की रिपोर्ट को लेकर बीजेपी और कांग्रेस दोनों में ठनी हुई है। दोनों एक दूसरे पर तीखे हमले कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से एक दिन की सदन की कार्रवाई चलने में करोड़ों रुपए बर्बाद हो रहे हैं और एक भी काम नहीं हो पा रहा है, उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा, कांग्रेस या फिर BJP? Bureau report, Jain news.
और बीजेपी के प्रवक्ता हैं मुख्तार अब्बास नकवी, उन्होंने क्या कहा इस पे आपको हम दिखाते हैं।
रुपए के लूट को लूट करके ये सरकार और खास तौर से कांग्रेस पार्टी अगर चाहती है कि वो विपक्ष वहां पर सत्ता पक्ष के बिल पर, सत्ता पक्ष की बातों पर हाथ उठाए कर उठाने के लिए बैठे और उन्हीं की तरह ना इज्जत की चिंता ना फिक्र किसी अपमान की, जय बोलो बेईमान की, हम भी वो बेईमान का जय बोलते रहे और उनके हाँ में हाँ मिलाते रहे, तो ये संभव नहीं है। विपक्ष यहाँ पर है, उस भ्रष्टाचारियों को, उन तमाम भ्रष्ट लोगों को, उन घोटालेबाजों को और उन घोटाले के गुरु घंटालों को इस देश से मुक्ति दिलाने की और इस देश को उन भ्रष्ट घोटालों के गुरु घंटालों को जेल भिजवाने की। जो चोर वही चौकीदार, चर्चा किससे करनी है? तो आज जब प्रधानमंत्री का सिंहासन ही भ्रष्टाचार के पाए पर बैठा हो तो चर्चा किससे करेंगे?
हैं, आपने सुना बीजेपी के प्रवक्ता है मुख्तार अब्बास नकवी, शरद यादव जेडीयू के अध्यक्ष हैं, उन्होंने क्या कहा आपको हम दिखाते हैं।
जो बात हुई थी सबसे और जो हम लोगों का, तो वो सबसे बात की है, तो सब लोग डिबेट के ऊपर तैयार हैं। तो मैं सोचता हूँ कि ये बात अभी तक यहाँ तक है।
नहीं, कहीं जेडीयू और बीजेपी जो एनडीए के गठबंधन है, इससे साफ लगता है कि एक समन्वय जिसको कहते हैं कोऑर्डिनेशन की कमी है घटक दल के बीच में।
<laughs> देखिए,
इसको आप साफ साफ देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि जो बात अभी तक है बहस पे, तो क्या बीजेपी एक अलग
नहीं, मैं जो बात थोड़ी देर पहले बड़े भाई ने कही थी कि देखिए इस समय 2014 का चुनाव हर घटक को, हर दल को ज़्यादा सता रहा है और क्या हालात होंगे 2014 के, ये ध्यान में रख करके जिस तरीके से राष्ट्रपति के मामले पे भी जेडीयू अलग हुई और उसके बाद फिर उपरा, तो मैं कहता हूँ हर आदमी अब ये मान के चल रहा है कि ये जो भी कुछ दिन जा रहे हैं, एक डेढ़ साल जो है, ये सिर्फ जो है टाइम पास के हैं और कौन आदमी किस तरफ बैठेगा, कौन आदमी इधर जाएगा, कौन सेकुलर हो जाएगा, कौन कम्युनल पार्टी के पास आ जाएगा, ये सब सत्ता तय करेगी।
सारे विकल्प जो राजनीतिक विकल्प खुला रखने के,
मैं समझता हूँ कि इस समय जनता दल यूनाइटेड के सामने जो चुनाव है वो बिहार का है और जो वहाँ ख़ासतौर से लोकसभा के दरमियान क्या उनकी पोजीशन होगी, वो उनको एक सेकुलर चेहरा चाहिए, वो किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी से अपना पीछा छुड़ाना चाहते हैं। बीजेपी को लगता है कि तमाम इतने सारे स्कैम के बाद कुछ भी हो, वो देश की बड़ी पार्टी है, तो वो शायद अकेले अपनी नैया आगे बढ़ा के ले जाएगी और ये घटक दल कल अपनी मजबूरी के तहत, कल अपने हालातों के तहत बीजेपी के साथ आ जाएंगे, तब ना कोई सेकुलर होगा ना कोई कम्युनल होगा। लिहाजा आज जेडीयू के सामने बिहार है तो दूसरी पार्टियों के सामने अपने अपने दल हैं। लिहाजा मैं समझता हूं कि ये जो चल रहा है मामला, ये ऐसा नहीं है, दोनों को पता है।
तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पुष्पेंद्र, इसका मतलब तो बहुत साफ है, कहीं ना कहीं जो पूरी बातें जो संसद जिस तरह से ठप पड़ी हुई, संसद में जो काम नहीं हो रहा, उसके पीछे एक मंशा वोट की राजनीति है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये ये एक एक जो एक जो बड़ी पिक्चर जो देख देश को कि नहीं हम भ्रष्टाचार के खिलाफ हम सारे लोग लड़ रहे हैं, हम भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार को घेर रहे हैं, हम भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार को आ, आ, ये करना चाहते हैं, ये कोई बहुत बड़ा जो मकसद नहीं है किसी भी राजनीतिक दल के लिए।
ये ये मैं समझता हूं, मैं समझता हूं, मैं समझता
वो राजनीतिक सियासत के, क्या सियासी फायदा उठा सकते हैं।
हूं दिलीप, इस वक्त ये जो भ्रष्टाचार का जो पूरा एक पूरा माहौल बन गया है पूरे देश के अंदर, इससे विपक्ष को लगता है कि उनके पास कांग्रेस पार्टी की जो नीतियां हैं उसके ऊपर बोलने से शायद आम जनता को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किस तरह से जनता को भरमाया जाए और भ्रष्टाचार से, क्योंकि हर आदमी जो है त्रस्त है, लिहाजा इस मुद्दे को वो भुनाने में लगे। और उनको मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी is in हरी, उसको जल्दी जल्दी लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये खत्म हो जाएगा तो फिर नया मुद्दा क्या होगा। तो 2014 से पहले ऐसे हालात कर दो कि पूरी पार्लियामेंट जाम हो जाए, देश में मैसेज चला जाए।
जी
तो वो मुझे लगता है जल्दबाजी है भारतीय जनता पार्टी की, क्योंकि ना तो वो खुद तैयार है, मान भी लेते हैं हम कि भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि चुनाव हो जाए, सरकार गिर जाए, तो ये कोई कहने को तैयार नहीं है इस देश में कि क्या कांग्रेस के या यूपीए के गिरने के बाद या हटने के बाद भारतीय जनता पार्टी या एनडीए सरकार में आने के लिए तैयार है। ये विश्वास शायद उन्हें भी नहीं है, लेकिन जल्दी से इस माहौल को भुनाना चाहते हैं,
मैं सियासी सिया, सियासी फायदा उठाना चाहती है। इसके बियॉन्ड राजनीतिक दल ना तो एक तरफ तो कांग्रेस पार्टी है जो सरकार चला रही है, जो तमाम मर्यादाओं को उन्होंने ताक पर रख के जो काम कर रही है, एक तरफ वो है, दूसरी तरफ जो, जो विपक्ष है वो भी सियासी फायदा के बाहर सोच नहीं पा रहे।
देखिए दिलीप जी, मैं पुष्पेंद्र भाई ने जो बात कही इसमें एक दो चीजें और ऐड करना चाहता हूं। सबसे बड़ी बात क्या है कि देश में अभी हाल ही में असम का कितना बड़ा मुद्दा उठा, कितना बड़ा घटनाक्रम है। उसके बाद ऐसे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर डिबेट होनी चाहिए। <clears throat> अगर हम मान लें जो कल आपके सामने था राज्यसभा में किस प्रकार मंत्री ने सभापति को निर्देशित किया, अगर ये स्थिति है तो बीजेपी को राजनीतिक रूप से ये एक्सपोज करना चाहिए सरकार को कि पार्लियामेंट हम जाम नहीं करना चाह रहे हैं, पार्लियामेंट सरकार जाम करना चाह रही है और हम मुद्दे के लिए, मुद्दे पर डिस्कशन के लिए तैयार हैं।
जी हमारे साथ
मैंने जैसे पहले कहा कि जिस प्रकार एनडीए है, गठबंधन है और बड़ी पार्टी होने के
जी हम, हमारे साथ हमारे साथ वाम दल के वरिष्ठ नेता भी हैं अवनी रॉय, और पूर्व राज्यसभा सांसद भी हैं। उन्होंने बहुत साल तक राज्यसभा में। अवनी रॉय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
हाँ, क्या?
जो सवाल एक जानना चाहता हूं आपसे, आप राज्यसभा में बहुत दिन तक रहे, कि राजीव शुक्ला ने जिस तरह से चेयर को जो सलाह, कथित रूप से जो सलाह उन्होंने दी, वो सलाह क्या जायज है और इससे क्या सरकार की मंशा है कि संसद चले, आपको दिखता है ऐसा?
आवाज साफ नहीं आती है। राजीव शुक्ला क्या कहा है?
जो राजीव शुक्ला ने कल उपसभापति को जो राज्यसभा में उनको बताया कि आप संसद, आप कार्रवाई को पूरे दिन के लिए एडजर्न कर दीजिए, क्या इससे सरकार की मंशा और सदन की मर्यादा को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, संसद की मर्यादा या संसद की जो गरिमा है
जी,
तो इसमें सरकार भी बार बार दखल देता है और दखल देके इसको खराब कर रहा है, नष्ट कर रहा है। जैसा इससे पहले जब उपसभापति थे, मतलब सभापति थे, मतलब हाँ, पिछले सत्र में, तो उसमें भी लोकपाल बिल के ऊपर चर्चा हो रही थी।
हमारी
आखिरी दिन पर उन्होंने जिस ढंग से फाइनलाइज कर दिया, बड़ी दुख की बात है कि ऐसा भी हमारे देश में चलता है संसद के अंदर। अभी हाल ही हाल में पीजे कुरियन उपसभापति बनी और बनने के साथ साथ ही उनको ऐसा निर्देश दिया कि ऐसा कर दिया जाए। तो बड़े दुख की बात है कि राजीव शुक्ला भी करते हैं और हमारे जो संसद की परंपरा है उस परंपरा में
नहीं, क्या मैं, मेरा सवाल है, क्या ये सरकार की सरकार की मंशा आपको लगता है इस तरह से ये सरकार की मंशा दिखाता है कि सरकार वाकई संसद को चलाने में गंभीर है?
बड़े दुख है कि देश की है। ये बात तो हमने पहले से कहते कि सरकार मंशा नहीं है संसद चलाने की, और यही है जब संसद नहीं होती तो सरकार ने अपनी मंशा है उसको पूर्ण कर।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद अवनीश राय जी आपका। ये बहुत साफ कह रहे हैं एक तरह से, हालाँकि तकनीकी खराबी कारण पूरी बातों को हम नहीं समझ, लेकिन वो कह रहे हैं कि सरकार की मंशा तो बहुत साफ है, जिस तरह बनते ही उन्होंने जो निर्देश दिए।
मैंने मैंने दिलीप जी आपकी इसी बात को मैं पहले ही यही बात कह रहा था कि ये विपक्ष के नाते बीजेपी को सरकार को एक्सपोज करना चाहिए। और ये एपिसोड इतना बड़ा एपिसोड है जिसको लेकर सरकार जो उनके और ऊपर आरोप लगा रही है कि संसद में चर्चा से विपक्ष भाग रहा है इतने अहम मुद्दे पर।
जी।
आप देखिए ना कि
आपको मैं, मंत्री हैं अंबिका सोनी जी हैं, अंबिका सोनी जी हैं, सूचना प्रसारण मंत्री हैं, उन्होंने क्या कहा है कि जो संसद लगातार जिस तरह से काम नहीं कर पा रही है, वो क्या कहा है आपको हम दिखाते हैं उन्होंने क्या कहा।
हाउस की प्रोसीडिंग स्थगित करना कोई रास्ता है? आप चर्चा किए बगैर प्रधानमंत्री का इस्तीफा मांग रहे हैं, कह रहे हैं हम चर्चा उनके इस्तीफे के बाद करेंगे। उनके इस्तीफे के बाद किसके साथ चर्चा करोगे भाई? अगर आपके पास ठोस सबूत हैं, अगर आपके पास बड़ी बातें हैं जो आप उजागर करना चाहते हैं, लोगों के सामने रखना चाहते हैं, तो चर्चा करवाना सबसे उचित रास्ता है। उनको जानकारी ही नहीं है, सिर्फ सुर्खियों में रहना चाहते हैं, रोज एक नया मुद्दा उठाना चाहते हैं। आप लोग टेलीविजन में टाइम देते हैं, अखबारें उनको लिखती हैं, अगले दिन कोई और मुद्दा। ये तो पार्लियामेंट का मकसद नहीं होना चाहिए। मैं समझती हूँ कि अगर ये किसी भी स्कैम अगर हुआ है या नहीं हुआ है उसके बारे में, उसके बारे उसको उठाना चाहते हैं क्योंकि राष्ट्र का नुकसान हुआ है, तो मैं समझती हूँ कि पार्लियामेंट को स्थगित करना, चर्चा नहीं करवानी, तब भी बहुत ज़्यादा साधनों का नुकसान होता है और वो साधन भी राष्ट्र के हैं।
देखिए आपके सामने मैंने कहा ना कि सत्ता पक्ष आरोप लगा रहा है कि चर्चा से भाग रहे हैं और दूसरी तरफ सदन को स्थगित करवा रहा है उनका मंत्री। ये एक बहुत, मैं मैंने कहा ना, एक बहुत बड़ा, अगर इसको आप पासिंग उसमें देखें तो छोटा मुद्दा लगता है, लेकिन बहुत बड़ा मुद्दा है।
हाँ, कहीं लगता है कि अभी एक मैसेज है कि नहीं बीजेपी जो है प्रधानमंत्री के इस्तीफा को लेकर संसद को रोका हुआ है, लेकिन लेकिन दूसरी तरफ जो जिस तरह से चीजें हो रही है, जिसको कहीं ना कहीं जो बातें, हालाँकि बीजेपी क्या कर रही है, ये बीजेपी के अगर कोई हो, नेता हो तो ज्यादा बेहतर, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी चूक रही है उसमें।
एक बात एक बात तो ये है,
दिलीप, इसको हम चूक भी नहीं कहें, लेकिन हम इस बात को एक चीज
या सियासत में कहीं जो सियासी फायदे के लिए एक बड़े मुद्दे को या बड़े चीजों को वो भूल रही है दायित्व को।
देखिए, नहीं, मैं समझता हूं कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने राजीव शुक्ला के पूरे एपिसोड को एक रस्मी तौर पे बात कह के आगे बढ़ाया और दूसरी तरफ वो राजीव शुक्ला की बात को अपना इशू बना रहे हैं कि एक तरफ मंत्री जो है सदन को स्थगित करने की बात कहते हैं, दूसरी तरफ उनके सारे नेता कहते हैं कि साहब आप सदन को चलने दीजिए, सदन में आके बहस कीजिए।
चलने नहीं दे रहा।
मैं समझता हूं भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं की कुछ नजदीकियां जो हैं, जिस वजह से राजीव शुक्ला के मुद्दे को सदन में बड़े तौर पर नहीं उठाया गया, संसद के बाहर बड़े तौर पर नहीं उठाया गया, उनके बहुत से प्रवक्ता इस मामले पर खामोश रहे। दूसरी तरफ बीजेपी ये भी कह रही है कि साहब ये तो देखिए एक तरफ तो ये कर रहे हैं और दूसरी तरफ हमसे कह रहे हैं कि हम आके बातचीत करें। मुझे कभी-कभी ऐसा भी शक होता है
जी, so is it scripted? Do you think किसान एक लिखित स्क्रिप्ट है जिसमें
कि हाँ, कभी-कभी लगता है कि चीजें, हाँ, कि
नहीं, इस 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 मामले में दिलीप जी, आपने अरविंद केजरीवाल का बयान भी आया है कि लगता है कि दोनों सिर्फ जनता को, हाँ, मिले हुए हैं, जनता को गुमराह, मैच फिक्स है।
बीजेपी, कांग्रेस या संसद को जी जी मिले हुए हैं, फिक्स्ड है मैच, ये फिक्स्ड है।
आप ये देखिए ना, मैंने बताया कि कितनी बड़ी घटना घटी है, बॉम्बे की घटना है, असम की से जुड़ी हुई घटना है, इतने मसले हैं जिस पर चर्चा होनी चाहिए और ऐसे मुद्दों पर संसद ना चलना, संसद चलनी चाहिए।
तब तमाम ऐसे मसले हैं जिसमें जो देश चर्चा हो साथ साथ
अभी जैसे आपने दिखाया सत्ता पक्ष की ओर से वो बार बार उनको ऊपर आरोप लगा रहे हैं और वो भी चलने नहीं देना चाह रहे हैं, वो कहीं नहीं कह रहे हैं कि हम चलने देना चाहते हैं, लेकिन हाँ, लेकिन एनडीए में जिस तरह एनडीए के घटक दल कह रहे हैं कि चलनी चाहिए, लेफ्ट पार्टियाँ भी अब शुरू हो गई हैं कहना कि इस पर चर्चा होनी चाहिए।
वो तो देख लिया पूरे देश ने देखा। मैं वही
मुझे लगता है कि इतना बड़ा स्कैम है, बहुत बड़ा स्कैम है, जिसमें चौदह वर्ष तक भारत सरकार का जितना भी स्वास्थ्य का बजट है वो चल सकता है।
बीजेपी और ये विपक्ष या तमाम संसद, चाहे वो कांग्रेस, उनके लिए एक बड़ा मसला सामने पार्लियामेंट में है कि जितने भी संवैधानिक संस्थाएँ हैं, चाहे वो जिसकी भी आवश्यक, वो एक उसको कमजोर, लगातार उस पर हमला हो रहा है, लगातार उसके अनदेखी और लगातार उसको उस पर कहीं उसके जो मूल्य हैं, जो बुनियादी चीजें हैं, उसको ताक पे रख के काम हो रहा है।
नहीं, उन पर आलोचना हो रही है। अभी पुष्पेंद्र भाई ने कहा ना कि कैग की जिस प्रकार आलोचना की है, आ, मेरा ख्याल पिछले जब चुनाव, उत्तर प्रदेश के चुनाव में
मैं इलेक्शन कमीशन
हालांकि आप चेयर को, आप चेयर को राज्यसभा में आप चेयर को जाके जिस तरह से निर्देश दे रहे हैं, वो एक, एक ये छोटा मसला नहीं है, बहुत छोटा,
कानून मंत्री ने, ये तो लेटेस्ट घटना है, ये तो लेटेस्ट, ये तो
दिलीप, वो सिर्फ कहने की बात नहीं है,
ये ये ये,
उससे
पूरे देश ने सुन लिया।
वो तो माइक ऑन था, पूरे देश ने सुन लिया। और उसके बाद जो सबसे तकलीफ बात है कि राजीव शुक्ला ये कह, कह सकते थे, वो जिस किस्म का काम बीजेपी में, वो कांग्रेस में उनको सौंपा गया है, वो एक्सपर्ट है इन कामों के अंदर, लेकिन मैं कह रहा हूं चेयर को कम से कम आधे घंटे तक सरकार संसद चलाना चाहिए था।
ये सबसे बड़ा हमला है। ये सब
चलाना चाहिए।
फिर वो कहते, क्या कहते हैं कि मैं स्थगित कर रहा हूं। इससे ऐसा लगता था कि वो बहुत मिला जुला नूरा कुश्ती थी, वो वैसे भी करना चाहते थे, इन्होंने जाके कहा कि नहीं कर रहे हैं तो आप इसको स्थगित कर दिए, हंगामा होगा, हंगामा होगा तो सरकार की किरकिरी होगी। मैं जो बात आपसे कहना चाह रहा हूं कि आप ये देखिए कि आसाम की स्थिति तीन दिन दो दिन पहले तक पूरे देश में भयानक से ज्वलंत मुद्दा था। मुंबई के अंदर कौन लोगों ने एसएमएस भेजे, कर्नाटक में किसने एसएमएस भेजे, किस तरीके से एक गुवाहाटी बाउंड ट्रेन के अंदर दो लोगों को गिराया गया और वो मर गए बेचारे दोनों लड़के। उसके बाद आपने पुणे में लोगों को पकड़ा, वो तमाम सारे लोग जिसमें यह शक था कि तमाम सारी पार्टियां, खासतौर से एक बहुत बड़ा वर्ग इस पूरे खेल के पीछे कांग्रेस का हाथ मानता था। और सारी डिबेट्स के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर लोगों ने कहा कि आसाम के पूरे इस राजनीतिक मामलात में किसका हाथ है, कौन करा रहा है, और दूसरा हाथ बीजेपी का मानता था कि एक तरफ बोडो के साथ उन्हें खड़ा दिखाया, दूसरी तरफ कहा कि साहब ये बांग्लादेशी जो मुसलमान हैं खासतौर से जो वहां से आए हैं, इनका वोट बैंक की राजनीति है। ये पूरे मुद्दे में पूरे देश के अंदर एक माहौल बना कि क्या कांग्रेस पूरे देश के अंदर एक ऐसा माहौल पैदा करना चाहती है कि जिससे लोगों को लगा कि ईद के बाद एक बड़ा ये दंगे होने वाले हैं और ऐसे हालात पैदा होने वाले हैं। क्या उन तमाम फेसबुक, तमाम उन जो ट्विटर हैं या इंटरनेट की तमाम चीजों पर सरकार ने सॉल्व कर लिया? क्या मुंबई में दंगाइयों ने जिन्होंने वैन चलाई है, जिन्होंने 50 पुलिस वालों को मारा है, उन पे कोई कार्रवाई हो गई? मुझे लगता है कि इसमें दोनों पार्टियों का कोई इंटरेस्ट है जिसकी वजह से पूरी बहस साइड में रख दी गई और एक नए मुद्दे के ऊपर पूरे देश को दिखा दिया गया। तब किसी को पता नहीं कि आसाम में 4 लाख कल तक शरणार्थी जो थे वो किस तरह से रह रहे थे, क्या हालात थे, वो मुद्दा ही चला गया पीछे। ऐसा लगता है कि वो 4 लाख का मुद्दा भी सॉल्व हो गया, मरे हुए लोगों का भी सॉल्व हो गया और लोग पकड़ गए और सडनली पूरे देश के अंदर
और जो पूरे देश से जो माइग्रेशन हो रहे थे, भाग रहे थे भय से भयभीत होके, वो बिल्कुल
दिलीप जी, ये इतना ज्वलंत मुद्दा था, इतना ज्वलंत मुद्दा था और मुझे लगता है कि लगातार अखबारों में, मीडिया में छाया रहा और संसद में यह अपेक्षा की जा रही थी कि सांसद इस पर गंभीरता से चर्चा करेंगे, कोई इस बार
टेरर था। वो
सरकार के, सरकार को कार्रवाई के लिए।
सरकार को घेरेंगे। और आप ये देखिए कि लगातार हिंसक घटनाएं हो रही हैं और वहां की प्रदेश सरकार केंद्र पर आरोप लगा रही है और उसी दल की सरकार है। आप ये देखिए कितना बड़ा विचित्र एक हमारे लिए विडंबना है कि आज संसद में उस इशू के ऊपर कोई चर्चा ही नहीं, बात ही नहीं।
ये विडंबना जैसे वो बात ही नहीं है। जी जी, उसको एक नया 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 इशू, तो ये ये नूरा कुश्ती है इस वक्त।
उसको मोड़ दिया, वो देख नया इशू, एक नया इशू, नया इशू ले आए हैं, अब उसके ऊपर चलेगा। अब क्या, क्या आपको लगता है दिलीप जी कि देश के प्रधानमंत्री इस मुद्दे पर इस्तीफा दे देंगे और इस्तीफा देने के बाद फिर संसद में आएंगे, कहेंगे मैं चर्चा के लिए? ये बीजेपी ने जानबूझकर इस तरीके की डिमांड रखी है कि ना होगा बांस न बजेगी बांसुरी, और ये ऐसे ही चलता रहेगा और कुछ दिन के बाद में कहीं कोई कंप्रोमाइज होगा, उसके बाद ये एहसान करते हुए सत्ता पक्ष पे आएंगे कि देखिए साहब हमने बात तो मान ली है लेकिन इस इन इन शर्तों पर होगा, फिर बहस होगी पार्लियामेंट में, कुछ दिन तक ये खेल होगा, उसके बाद फिर पार्लियामेंट अगले सेशन के लिए खत्म हो जाएगी।
अगर भारतीय जनता पार्टी ईमानदार है तो उसको इतना बड़ा मुद्दा नहीं बनाना चाहिए था कि इस्तीफा। ये वो जानते हैं, क्या कहते हैं कि जिस तरह चिदंबरम का इस्तीफा पिछले तीन सेशन से बराबर मांग रहे हैं, चिदंबरम का इस्तीफा तो आज तक हो नहीं पाया, प्रधानमंत्री का इस्तीफा हो जाएगा।
उन्हें वित्त मंत्रालय में शिफ्ट कर दिया।
कोई कोई सरकार कोई सरकार मान लेगी कि प्रधानमंत्री का इस्तीफा सिर्फ विपक्ष के कहने से, अगर विपक्ष की बात मानी जाए तो गिन के मुझे याद है कोई 200 बार प्रधानमंत्री का इस्तीफा मांगा गया है अब तक सदन के अंदर, और 200 बार में से एक बार भी नहीं हुआ। तो ये क्यों जिद बनाई गई है?
और वो भी नैतिकता के आधार पर मांग रहे हैं?
क्या नैतिकता के आधार पर? तो नैतिकता के आधार पर तो भारतीय जनता पार्टी में भी बहुत सारे लोगों को इस्तीफा दे देना चाहिए। फिर ये नैतिकता की बात नहीं होनी चाहिए कि हम हम विपक्ष में हैं तो हम नैतिक हैं और वो सत्ता
जी
जो अभी जो पुष्पेंद्र भाई ने बात कही,
में अनैतिक हैं।
जी
चिदम्बरम जी का इस्तीफा मांगा, चिदम्बरम को उसी मंत्रालय में शिफ्ट कर दिया गया जहाँ जिस कारण जहाँ पर बैठ के उन्होंने स्कैम उनके ऊपर आरोप लगाए गए, जिस की वित्त मंत्री के नाते उनके दौरान स्कैम
नहीं
ये सारे स्कैम्स हुए।
हुए और इसलिए वो इस्तीफा दे। आ,
और उनको फिर वो
नहीं नहीं नहीं
आ, वो वही मंत्री
वो उसको भूल गए हैं अभी
उसमें नहीं नहीं उसमें एक और
भूल गए,
प्रधानमंत्री को लेके।
एक लाइन और जोड़ रहा हूं कि सिर्फ उनका इस्तीफा नहीं मांगा, उनका पार्लियामेंट में बायकॉट किया और
जी
बायकॉट किया।
उसके बाद एक्सेप्ट किया आपने, वो पार्लियामेंट में भी आ गए, ये हुआ ये हुआ
तो मुझे कहीं लगता है कि विपक्ष जो है यहां पर कहीं ना कहीं राजनीतिक जो एक स्कोर करना चाहिए सत्ता पक्ष के ऊपर, वो उल्टा गेम,
वो सियासी आंकड़ों को, सियासी तुरंत सियासी फायदे को, फायदे के लिए कुछ
इमीडिएट में
सियासी मुद्दा जो है ना वो बना नहीं पाए हैं और
जी इमीडिएट इमीडिएट और
वही वही देखिए
मुझे लगता है कहीं डिफेंसिव हो गए हैं।
जो जी
भाई अब वही मैंने कहा कि इसका
और
और बस
मतलब।
एक, एक तरफ मैं आपको और बताऊं कि जैसे जैसे ये दिन निकलेंगे बीजेपी अकेली पड़ेगी और बीजेपी के ऊपर ये जितना, जितना भी संसद में इस समय हंगामा हो रहा है इसका पूरा आरोप बीजेपी को झेलना पड़ेगा, जो बीजेपी के लिए भविष्य में मेरे को लगता है अच्छा नहीं।
जी फिलहाल भूपेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम जल्द वापस आते हैं।